अस्सलाम आज 22 April 2024 है। आज की हमारी presentation FrieslandCampina Engro Pakistan Limited के हवाले से। आज की प्रेजेंटेशन बनाने का मकसद ये था कि मैंने फूड सेक्टर पे कोई रिसेंटली कोई अब प्रेजेंटेशन नहीं बनाई, तो मुझे ऐसा लगा कि ये एक ऐसा शेयर है जिस पर हमें कुछ ना कुछ क्लेरिफिकेशन देनी चाहिए या कुछ ना कुछ बनाना चाहिए। तो इस पर आज क्विकली ओवरव्यू दूंगा और कोशिश करूंगा अपनी प्रेजेंटेशन सब ब्रीफ रखूँ, शॉर्ट रखूँ और मुद्दे पर डायरेक्ट पहुँचूँ। चैनल प्रेजेंटेशन पर आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट है, अगर लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लें। इंशाल्लाह मजीद इंफॉर्मेटिव वीडियोस आती रहेंगी। एजेंडा की बात करें, वही स्ट्रीमलाइन एजेंडा है। बैकग्राउंड और सेक्टर के बारे में थोड़ा सा बताऊंगा, इसकी न्यूज़ अनाउंसमेंट में कुछ ना कुछ जिक्र करूंगा, फाइनेंशियल परफॉर्मेंस का जिक्र करूंगा, शेयर प्राइस का जिक्र करूंगा, आखिर में मेरा व्यू, मैं क्या समझता हूँ उसमें इन्वेस्टेबल बिजनेस है या नहीं है। बैकग्राउंड की बात करें तो ये बेसिकली ऐसी कंपनी, इस कंपनी का नाम हमने नहीं सुना, फ्रेशलैंड कैंपिना। ये ये बेसिकली डच बेस्ड कंपनी है। ये pakistan में तकरीबन दो हज़ार दो हज़ार तीन या पाँच में एज engro Pakistan Limited के नाम से लॉन्च हुई थी। फिर ये फिर इस इसके इसको डच इंटरनेशनल कंपनी ने अपनी मेजर इन्वेस्टमेंट अपनी कर ली, जिसकी वजह से इसका नाम नाम चेंज हो गया, बी ओ बन गया, जो अभी FrieslandCampina करके नाम है। इसका मेन मेजर और मैसिव प्रोडक्ट जो कि बहुत ज़्यादा फेमस हुए थे, जैसे आपको याद हो तरंग, ये टी टी वाइटनर, चाय टी वाइटनर 2007 में आया था, तो ये जिसका ब्रांड था तो इसकी काफ़ी ज़्यादा फेमस हुआ था। फिर ऑल पर आया दो हज़ार नौ दस में या इसके बाद, तो इस वजह से इसमें भी काफ़ी ज़्यादा सक्सेस हुई। फिर आखिर ओमोर सॉरी ओमोर आया, इसमें काफ़ी ज़्यादा सक्सेस हुई। फिर अब इसका लीडिंग प्रोडक्ट भी ऑल पर मिल्क है, जो कि मैं समझता हूँ कि मैसिव सक्सेस भी इस ऑल पर मिल्क से भी, और अभी भी इसका लीडिंग प्रोडक्ट है, मेन प्रोडक्ट है। इसकी प्रोडक्शन फैसिलिटीज़ की बात करें तो इसके पास दो प्रोडक्शन फैसिलिटीज़ है सखर साहिवाल में, और इनका अगर हम देखा जाए तो दूध बनाते हैं या लस्सी बनाते हैं या आइसक्रीम बनाते हैं, तो उनका मेन प्रोडक्ट मिल्क ही है, डेयरी प्रोडक्ट मिल्क ही है। तो इस प्रोडक्ट से बेसिकली अब इनका जो फैसिलिटीज़ है वो क्या है, वो वो जगह है चाहे मिल्क या आइसक्रीम या ये ये इस तरह का टी वाइटनर प्रोसेस करते हैं। तो ये इनकी दो फैसिलिटीज़ हैं। और इनका बेसिकली डच इंटरनेशनल से ये रॉयल FrieslandCampina एक इनका पेरेंट है, उससे वाबस्ता है। तो इसका मतलब ये है कि इनकी काफ़ी ज़्यादा एक्सपर्टीज़ है उन और उनकी गाइडेंस के अकॉर्डिंग ये लोग काम करते हैं। तो एक एक बड़ा एक स्टैंडर्ड सेट किया हुआ है इन्होंने इनकी मिल्क की क्वालिटी वाइज। pakistan में ख़ासतौर पर मिल्क पे और इस पर बड़ा चैलेंज है कि लोग समझते हैं कि अब लोगों में अवेयरनेस आ गई कि साफ़ सुथरा मिल्क पीना चाहिए, खुला नहीं पीना चाहिए, इस तरह की काफ़ी सारी चीज़ें। तो ये चीज़, ये कंपनी इस चीज़ को फोकस करती है, जिस वजह से इसका ब्रांड एक अच्छा सेटअप हुआ हुआ है।
सेक्टर की इंफॉर्मेशन की बात करें, इस सेक्टर में बहुत सारी चीज़ें, और मैं सेक्टर से हवाले से ये जिक्र करूंगा इसका कॉम्पिटिटर कौन है। इसके कॉम्पिटिटर कुल्फ़ी के कुछ ब्रांड्स हैं, मिल्क मिल्क के कुछ ब्रांड है, पैक मिल्क डब्बे वाले मिल्क के, तो जितने भी डब्बे वाले मिल्क के ब्रांड हैं वो उसके इमीडिएट कॉम्पिटिटर हैं। कुछ जितने भी कुल्फ़ी के ब्रांड है वो इमीडिएट कॉम्पिटिटर हैं। मैं आपको याद दिलाऊं, pakistan में पहले वॉल्स और इस तरह की बड़ी बड़ी आइसक्रीम्स होती थी, इग्लू, लेकिन अब इस तरह की आइसक्रीम का रुझान थोड़ा कम हो गया। अब, अब लोकल आइसक्रीम्स पे आ गए, जिसमें उमर भी डेफिनेटली शामिल है। तो उमर ने काफ़ी ज़्यादा कंपेन की थी काफ़ी तकरीबन आठ दस साल पहले, इस वजह से इसके काफ़ी इस्टेब्लिश ब्रांड अब अब ब्रांड बन चुका है और इंटरनेशनल ब्रांड्स की मार्केट थोड़ी सी कम हो गई है उनके मुकाबले में, पहले के मुकाबले में। अब इसकी न्यूज़ अनाउंसमेंट की बात करें, को, कोई नथिंग, कोई भी ऐसी न्यूज़ अनाउंसमेंट नहीं है पूरे साल की। मैंने एफएस घुमा ली पूरे साल के, इसकी पीएस pakistan stock exchange के सर्कुलर्स घुमा ली इस कंपनी ने जो सबमिट किए थे, कोई ऐसा न्यूज़ मेजर अनाउंसमेंट नहीं है। सिर्फ बोर्ड मीटिंग के अनाउंसमेंट है जो छब्बीस को आने इस हफ्ते के आखिर पे। फाइनेंशियल परफॉर्मेंस की बात करें तो मुझे ऑपरेशन वाइज परफॉर्मेंस अच्छी लगी, लेकिन एक ओवरऑल पिक्चर देखें इस कंपनी के हवाले से, रेवेन्यू छत्तीस परसेंट बढ़ा है, लेकिन ग्रॉस प्रॉफिट सोलह से चौदह हो गया, कम हो गया। एक चीज़ मैं बताऊँ, ग्रॉस प्रॉफिट किसी कंपनी का इवन सोलह परसेंट भी है ना तो भी मेरे हिसाब से बहुत कम है। खास तौर पर कंपनी अगर सोलह परसेंट कमा रही है ग्रॉस पे, फिर ऑपरेशन कैसे चलाएगी, नीचे वाले एडमिन एक्सपेंसेस कैसे चलाएगी जो कि मेजर इसके कॉस्ट होते हैं, खास तौर डिस्ट्रीब्यूशन मार्केटिंग। तो मुझे ऐसा लगता है कि इस पर एक मैसिव काम करने की ज़रूरत है। किस तरह काम होगा, मैं इस फील्ड का एक्सपर्ट नहीं, लेकिन मुझे आइडिया ज़रूर है, मैं उस पर भी जिक्र करूँगा आने आने वाली स्लाइड पे। लेकिन ये कि इसका ग्रॉस प्रॉफिट पुअर है मेरे हिसाब से, सोलह percent is not good gross profit. दूसरी चीज़ डिस्ट्रीब्यूशन मार्केटिंग कॉस्ट इन्होंने तीस परसेंट से बढ़ी जब, और रेवेन्यू थर्टी सिक्स परसेंट से बढ़ा। मैं समझता हूँ जब डिस्ट्रीब्यूशन और मार्केटिंग पे इतना स्पेंड कर रहे हैं पर तो रेवेन्यू भी इस हिसाब से बढ़, इससे कई गुना ज़्यादा बढ़ना चाहिए, लेकिन ज़्यादा कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा। डिस्ट्रीब्यूशन तीस परसेंट इंक्रीज हुई, रेवेन्यू छत्तीस परसेंट। फाइनेंस कॉस्ट इसकी मैंने नजर आई हमें कि काफ़ी बढ़ गई, ऑब्वियसली इंटरेस्ट रेट हाई थे इस, इस साल, तो इसलिए बड़ी इंटरेस्ट रेट हाई थे, इस वजह से था इम्पैक्ट है फाइनेंशियल कॉस्ट का। बाकी ईपीएस देखें हम डिक्लाइन किया है और डेफिनेटली फाइनेंस कॉस्ट का मेजर कंट्रीब्यूटर है इसकी डिक्लाइन का। बाकी रेस्ट ऑफ द थिंग मेरे ख्याल में सब रिमेन सेम है। और जीपी वाली मैंने आपको बात की, ग्रॉस प्रॉफिट वाली अच्छी नहीं। बैलेंस शीट इसकी कोई खास नहीं है। बैलेंस शीट पे हम, हम देखें, इसके मैंने बैलेंस शीट की स्लाइड डाल, डालना जहन से निकल गया, लेकिन बैलेंस शीट भी अगर मैं बात करूँ तो इसकी बैलेंस शीट कोई इतनी खास नहीं है। करंट एसेट और करंट लायबिलिटी ऑलमोस्ट सिमिलर है, तो liquidity चैलेंजेस मुझे नजर आते हैं ऑब्वियस। अब डेफिनेटली ये लोन और फैसिलिटीज लेके कर सॉर्ट आउट कर लेगी in short term liquidity challenge, लेकिन लॉन्ग टर्म में मुझे लगता है इसको काम करना चाहिए उस पर भी, अपने बोरिंग्स पे।
डिविडेंड की बात करें तो डिविडेंड में शेयर, ये शेयर डिविडेंड नहीं देता। हिस्टोरिक हाई बात करें 120 पे, हिस्टोरिक हाई तो 120 22 पे, दो कोविड से प्री कोविड पे, और फिर ये अब देखें तब से नीट डिक्लाइन पे आके कोई ज़्यादा इंक्रीज नहीं आया। यहाँ पे इसका इंक्रीज आया था 100 पे तकरीबन अर्ली दिस ईयर, लेकिन मैं समझता हूँ जा सकता है ईजीली ऊपर, ये कंपनी अच्छी है और ऐसे चीज़ पे काम कर रही है जो कि बेसिक नेसेसिटी। डिविडेंड स्टॉक नहीं, डिविडेंड नहीं देता। हिस्ट्री में मेरा नहीं ख्याल पिछले 3 से 5 साल के बीच में इसने कोई डिविडेंड दिया और, और डिविडेंड नहीं दिया। उसकी एक वजह डिविडेंड ना देने की ये भी है कि इसकी कंपनी के फ्री फ्लोटिंग शेयर सिर्फ 10% है, 90% ओनर्स के पास है, जो पेरेंट कंपनी उसके पास है। तो मैं समझता हूँ जो कंपनी अपने फ्री फ्लोटिंग मतलब पब्लिक के पास जो शेयर है उसको कम रखती है तो, तो ये एक अच्छा इंडिकेशन है। और इस तरह की कंपनी मुझे काफ़ी ऐसा भी याद दिलाती है कि जैसे नेस्ले का मॉडल याद दिलाती है, जिसने अपने पब्लिक से पैसे शेयर उठा के पूरी ओनरशिप ले ली। तो इस तरह की कंपनी मुझे इस तरह की इंडिकेशन दे दी कि हो सकता है एट सम पॉइंट ये फ्री फ्लोटिंग को 100% जीरो कर दे और बाकी 100% ओन कर ले और पब्लिक अनलिस्टेड कर ले। क्योंकि पब्लिक लिस्टेड की वजह से काफ़ी सारी चीज़ें पब्लिक करनी पड़ती है और वो, वो कंपनी के लिए एक एज अ कंपनी के लिए फेवर में नहीं होती है, काफ़ी चीज़ें बतानी पड़ती है पब्लिक को। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये सम पॉइंट करेगी, ऐसा सोचेगी करने का। बाकी हिस्ट्री 52 वीक के लो और हाई के बीच में मौजूद है अभी फिलहाल फिफ्टी, सेवेंटी फोर पे। अगर हम 52 वीक के रेंज पे जाए तो 54 से लेकर 105 पे था, तो एग्जैक्टली मिड पे बैठा हुआ है अभी शेयर। मेरा नहीं ख्याल कि बुरा शेयर है इन्वेस्ट पर्पज से फिलहाल इस पॉइंट पे भी। लोगों की मतलब ये डिफरेंट साइड में मैंने देखा कि क्या कहते हैं ये लोग। अर्निंग मल्टीप्लायर्स अगर देखें, पी रेशो देखें तो इनके यूनिटी फ्रूट फूड्स का 82 टाइम्स है ऑफ अर्निंग, इसका 36 टाइम्स है, स्टिल मेरा ख्याल में ज़्यादा है। बाकी दूसरे नेशनल फूड्स देखे, रफ, रफान देखे, इस्माइल इंडस्ट्री देखे, इनके इतने बहुत कम है वैल्यू। तो मुझे लगता है इस हिसाब से इसकी वैल्यू, इसका वैल्यू ऑफ द शेयर थोड़ी सी ज़्यादा है इस पॉइंट पे। इसी साइड पे दूसरे share value plus fair value का कंपैरिजन करते हैं तो इंडिकेशन आती है कि वैल्यू कम है, 72 से लेके पे है और 124 होनी चाहिए। 124 किस बेस पे इन्होंने डिटरमाइन किया? इन्होंने इस बेस पे डिटरमाइन किया कि फ्यूचर कंपनी के जो कैश फ्लोज है वो कंपनी को मिलेंगे और उस बेसिस पे आज की वैल्यू क्या बनती है उस कैश फ्लोज की। मिसाल के तौर पे कंपनी सोचे कि आज हम किसी कंपनी बेचना चाहें तो जो वैल्यू उस पर थोड़ी बेचेंगे, फ्यूचर में भी बिजनेस बिजनेस देगी ये कंपनी। तो इस हिसाब से आने वाले फ्यूचर ईयर्स को डिस्काउंट करके आज की वैल्यू वैल्यू निकाली है जो एक सौ पच्चीस रुपये बनती है। मेरा ख्याल है बिल्कुल ठीक बनती है। ऐसा कोई मतलब एक ट्रू वैल्यू ऑफ कंपनी की वो वैल्यू नहीं होती जिस जो उसके पास अवेलेबल मौजूद है, वो वैल्यू होती है जो फ्यूचर में बनाएगी, उसकी बेसिस पे वैल्यू निकालनी चाहिए सेलिंग की। तो मुझे लगता है कि still at a good price, ये नहीं बोलूँगा कि बहुत ज़्यादा नीचे, मैं बोलूँगा अभी भी गुड प्राइस है to gain potential in longer term.
आउटलुक की बात करें तो <coughs> सॉरी, इनके आउटलुक मुझे बड़ा अच्छा लगा। अ, मतलब सीईओ ने एक स्पेसिफिकली चेयरमैन ने बताया कि क्या मतलब अ, ये क्यों स्ट्रॉन्ग है। ये पूरे सीईओ का पैराग्राफ मैंने यहाँ पे कॉपी पेस्ट के लिए आप पढ़ सकते हैं, लेकिन मोटे मोटे अल्फाज में बात करें, फ्यूचर इस कंपनी का अच्छा है क्योंकि ये बेसिक नेसेसिटी पे काम कर रहा है, जैसे मैंने पहले ही बताया। और pakistan की राइजिंग पॉपुलेशन है, अच्छी खासी आबादी pakistan की चौदह पर पंद्रह साल से नीचे के बच्चे, तो हाँ, तो उसमें ऑब्वियसली मिल्क कंजप्शन बहुत ज़्यादा है, आइसक्रीम कंजप्शन बहुत ज़्यादा है। तो आने वाले फ्यू फ्यू इयर्स तक तो वो बच्चे पंद्रह से बीस पे पहुंचेंगे और कितना पहुंचेंगे, और दस साल तक करें तो पच्चीस पे पहुंचेंगे। तो और ये हमारे pakistan की पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग इसकी डिमांड हमेशा ही रहेगी और डिमांड बढ़ती ही रहेगी, कम नहीं होगी। एक चीज़ और डिमांड के पे मैं थोड़ा सा क्लेरिफाई करूँ, सिर्फ आइसक्रीम से रिलेटेड डिमांड नहीं, मिल्क से रिलेटेड भी, क्योंकि अब लोगों में अवेयरनेस आ गई है, लोग अब प्रोसेस मिल्क पीना पसंद करते हैं एज कंपेयर टू खुला दूध। उनको लगता है कि कंपनी है, क्वालिटी वाले बेच रही है, ये चीज़। दूसरी चीज़, ये कंपनी के पास बहुत सारी अपॉर्चुनिटी अपने पैसों को, अपनी प्राइस को कम करने की। सबसे बेसिक है कि अपनी पैकेजेस को, अपनी पैकिंग को सही कर ले, तो उससे एक अच्छा खासा मजीद मार्केट कैप्चर कर सके। एक चीज़। दूसरी चीज़ ये, इन्होंने इनकी प्राइस करंटली भी आ, खुले दूध के करीब करीब ही है, तो मैं समझता हूँ तो लोग जब खुले दूध के करीब करीब है तो लोग प्रेफर करेंगे ये दूध पीना रादर देन खुला दूध, क्योंकि खुला दूध में क्वालिटी का मसला है, हाइजीन का मसला है। तो इस हिसाब से मुझे लगता है इसमें कम, मतलब अच्छा खासा कॉस्ट कम करके पैसा बना सकती है। एक, एक चीज़। आखिरी चीज़, दुनिया भर इस, इनके पेरेंट नीदरलैंड में, डच में, डेनमार्क में, तो मैं समझता हूँ कि अगर ये वहाँ का मॉडल यूज़ करें, बाहर के मुल्कों में ये होता है कि दूध की जो पैकिंग होती है वो हमारी तरह गत्ते की नहीं होती जो कि एक्सपेंसिव है, उनकी प्लास्टिक बॉटल्स होती हैं, वो इतनी पतली बॉटल होती है कि वो एक बार यूज़ करके फेंकनी होती है। तो उस बॉटल पे आ जाए तो अपनी प्राइस सिग्निफिकेंटली कम कर सकती है मजीद। मेरा नहीं ख्याल अभी फिलहाल आती है, लेकिन अगर आए तो बहुत बेहतरीन हो जाएगा इनकी कॉस्ट के पॉइंट से। तो अपॉर्चुनिटी है कॉस्ट कम करने की, मुद्दा ये था कि अपॉर्चुनिटी है कॉस्ट कम करने के लिए। और लास्ट चीज़, अपनी सप्लाई चेन पे काम कर सकती है। सप्लाई चेन करंटली ये क्या करती है, दु- दुकान वालों को बेचती है या अपनी आइसक्रीम के वो लेके, क्या नाम है, ट्रॉलीज लेके घूमती है, जो साइकिल लेके। तो मैं समझता हूँ इसको इम्प्रूव किया जा सकता है और उस पर मजीद काम किया जा सकता है। और इस इस ये थ्रू आउट द ईयर जो घूमती है इनकी जो है साइकिल, उसको सिर्फ और सिर्फ समर्स, जून जुलाई और अगस्त के महीने में टारगेट किया जा सकता है। तो एक अच्छा एक कंपनी एक अच्छा रेवेन्यू जनरेट कर सकती है। और आखिरी चीज़ मेरे ख्याल में क्या है कि शेयर का व्यू क्या है, मेरा व्यू मेरा व्यू ये गुड स्टॉक है लॉन्ग टर्म के लिए, डिविडेंड नहीं देता लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए कैपिटल गेन दे जाएगा। एक चीज़ क्यों दे जाएगा, क्यों अच्छा अच्छा और है, ये इसकी रीज़न है। सबसे पहले बेसिक नेसेसिटी पे काम करता है, जो कि ज़ाहिर है जो चीज़ बेसिक है वो तो ज़रूरी है, वो तो बंदा खाए पिए बगैर जिएगा नहीं। पॉपुलेशन बढ़ रही है तो डिमांड क्रिएट होगी। अब लोगों में अवेयरनेस क्वालिटी प्रोडक्ट की आ गई है, तो मेरे ख्याल में ये भी एक अच्छी चीज़ है जो कि कंपनी की वैल्यू को बढ़ाएगा, मतलब लोगों के खरीदेंगे उससे कंपनी को बेनिफिट होगा। Price gap between loose milk and pack milk reduce. अब कंपनी ने, अब पहले हम देखते हैं, अगर आज से पाँच साल पहले चले जाऊँ तो लोग कोई डब्बे वाला मिल्क नहीं लेता था, क्यों? क्यों बहुत महंगा होता था। आज आप कंपेयर कर लें, ज़्यादा गैप नहीं है। और आखिरी चीज़ जो जो मेरे ख्याल में इररिस्पेक्टिव ऑफ इट्स डिमांड है, जब कंपनी ने सिर्फ दस परसेंट पब्लिक में शेयर्स ट्रेड कर रही है, नब्बे परसेंट अपने हाथ में रखे हैं, तो मैं समझता हूँ कि ये एक अच्छा इंडिकेशन है, कंपनी कभी भी आ, हो सकता है दस परसेंट ले ले और एक अच्छा इन्फ्लेटेड हाई भी नज़र आ जाए इस कंपनी की प्राइस में। मेरे ख्याल में मैं मेरे पास अब तक ये शेयर नहीं था, लेकिन मैं समझता हूँ मैं अब थोड़ा सा इसमें इन्वेस्ट करूँगा फॉर लॉन्गर टर्म और देखते हैं क्या बनती। जज़ाकल्लाह, ये मेरे व्यू था। आ, कोई भी चीज़ मिस आउट की लाजिम मुझे बताएं, इंशाल्लाह इसको कवर करूँगा। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो लाइक और सब्सक्राइब कर लें, इंशाल्लाह मजीद इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आती रहेगी। अस्सलाम।